Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. अगर हम India में cryptocurrency की बात करें तो अभी भी काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेन जो है वो crypto market है। काफ़ी लोग यहाँ पे कोशिश करते हैं crypto market से दूर रहने की, बट यही crypto market जब एक बुल सीजन में आती है तो बहुत सारे लोग यहाँ पे मार्केट में आते हैं, फोमो में परचेज करते हैं, ऑल टाइम हाई में परचेज करते हैं। आज के टाइम में एक डेटा आया है सामने जो कि बताता है कि India में crypto इन्वेस्टर की ग्रोथ जो है वो काफ़ी फिनोमिनल हो सकती है इन द कमिंग ईयर्स। अब क्या सारी चीज़ें हैं, किन क्रिप्टोज में नए इन्वेस्टर को इन्वेस्ट करना चाहिए, स्पेशली अगर आप पहली बार crypto market में आ रहे हो, आपने कभी भी बुल सीजन नहीं देखा, आपने कभी भी बियर सीजन नहीं देखा, कौन से क्रिप्टोज ऐसे हैं जिसमें आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो, इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। हम लोगों को याद है कि हम लोग फॉर द फर्स्ट टाइम कब हम लोग crypto market में आए थे। मोस्ट ऑफ द पीपल जो आज के टाइम में इन्वेस्टेड है in the cryptocurrency market, वो 2021 में जब मार्केट में एक बुल सीजन आया था तब उन्होंने एंटर करा था, बिकॉज उन्होंने सुना था कि crypto market काफी फिनोमिनली यहाँ पे ग्रो कर रही है। उसी के साथ साथ 2022 में जहां पे बियर मार्केट आई थी, काफी इन्वेस्टर जो है वो crypto market से बाहर चले गए। हालांकि हम लोगों को उल्टा करना चाहिए था, जब मार्केट बियर सीजन में होती है तब हम लोगों ने परचेजेस करने चाहिए, जब मार्केट बुल सीजन में होती है तब हम लोगों को सेल करना चाहिए एंड जो गैप है वो हमारा प्रॉफिट बनता है। बट अगर हम लोगों की बात करें अक्रॉस द ग्लोब, यहाँ पे लोग फोमो में क्रिप्टोज को परचेज करते हैं एंड अभी के टाइम में एक डेटा सामने आया है जो बताता है 2027 में India can be the biggest investor in the cryptocurrency market and वो काफी अच्छे नंबर से यहाँ पे ग्रो भी कर सकता है, almost 3 times more than US and UK. अब यहाँ पे जो नए इन्वेस्टर आते हैं crypto market में, उनके लिए भी यहाँ पे कुछ क्रिप्टोज है जो आप लोग परचेज कर सकते हो एंड क्यों हम यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट करते हैं नए इन्वेस्टर को टू दीज क्रिप्टोज, इसके बारे में भी आपको एक्सप्लेन करेंगे। पहले चलते हैं उस आर्टिकल में, पढ़ लेते हैं कि क्या यहाँ पे ग्रोथ हो सकती है about the investors who are coming into the cryptocurrency market, specially India की हम लोग बात कर रहे हैं, एंड आगे जाके किन क्रिप्टोज में हम लोगों को इन्वेस्ट करना चाहिए, स्पेशली अगर हम for the first time we are investing in the cryptocurrency market. तो साइड में आप ये आर्टिकल पढ़ सकते हो, यहाँ पे लिखा है India to hit 328 million crypto users by 2027, almost 3 times more than US and UK combined, and ये बहुत बड़ा नंबर है। Over the past 6 years, India has seen a major rise in crypto ownership despite the historically negative attitude towards the sector from the government. अब गवर्नमेंट की तरफ से काफी प्रेशर आया है, काफी चीजें जो है वो नेगेटिव सामने जरूर आई हैं crypto market की, बट अगर हम बात करें crypto investors की, वो कम नहीं हुए हैं, वो ग्रो ही हुए हैं। एंड फटाफट अगर यहाँ पे चले हम एक डेटा में, तो आप यहाँ पे देख सकते हो India की ग्रोथ जो है वो काफी ज्यादा हो सकती है बाय द ईयर 2027।
एंड जहां तक हम लोग अज्यूम करके चल रहे हैं, जो नेक्स्ट बुल सीजन होगा मार्केट में, उस टाइम में majority of the new investor would be coming in the cryptocurrency market. But उससे पहले भी अगर आप आते हो मार्केट में तो क्या चीज़ें आपको करनी चाहिए, कौन से क्रिप्टोज में आपने इन्वेस्ट करना चाहिए, specially if you are a new investor in the crypto market. आपने कभी भी बुल सीजन नहीं देखा, आपने कभी भी बियर सीजन नहीं देखा in the cryptocurrency market, but आपने कहीं से सुना है and you want to see कि crypto मार्केट में इन्वेस्टमेंट कैसी होती है, कितना प्रॉफिट मिल सकता है, उसके लिए आपने कौन से क्रिप्टोज परचेज करने चाहिए, उसके बारे में फटाफट बात करते हैं। तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइन गेको आप करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is down 1.2%, btc is down 0.6%, et is down 0.9%। Market में अगर बात करें, ये दो crypto ऐसे हैं जो आपने फर्स्ट टाइम इन्वेस्टर अगर आप हो in the cryptocurrency market, तो यही दो क्रिप्टोज अगर आप देखोगे, आप होल्ड करके चलोगे तो आपके लिए बेटर है, because ये दो crypto ऐसे हैं जिनके बारे में हम बहुत सेफली बोल सकते हैं कि अगर इनका प्राइस डाउन आता है किसी भी मोमेंट में जब मार्केट बियर सीजन में चल रही है, तो बुल सीजन में इनका प्राइस जो है वो रिकवर भी करेगा। जहां तक हम बात करते हैं ऑल्ट कॉइन्स की, यस ऑल्ट कॉइन जो है वो ज्यादा रिटर्न देते हैं ऑन योर इन्वेस्टमेंट, बट वहां पे आपका रिस्क थोड़ा बढ़ जाता है। जैसे बोलते हैं crypto मार्केट में आप कभी भी एलिमिनेट नहीं कर सकते हो रिस्क, कंप्लीटली हटा नहीं सकते हो रिस्क, रिस्क हमेशा रहता है in the cryptocurrency market, but उसी के साथ साथ अपना रिस्क जो है वो रिड्यूस करके चल सकते हो। जहां पे आप for the first time users अगर ये दो क्रिप्टोज परचेज करते हो तो आपका यहाँ पे रिस्क कम रहता है, प्लस आप मार्केट को स्टडी कर सकते हो। अब बात करें कुछ ऐसे लोगों की जो बोलते हैं नहीं हमने तो बिटकॉइन एंड इथीरियम के अलावा भी कोई क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करना है। वेल फर्स्ट चीज, ये दोनों क्रिप्टोज आपके पास होने चाहिए। If you are looking to invest in other cryptos other than bitcoin and Ethereum, तो कौन से वो क्रिप्टोज हो सकते हैं? सबसे पहले यहाँ पे बात करें इथीरियम किलर्स की। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि इथीरियम किलर्स किनको हम कहते हैं, कौन कौन से क्रिप्टोज आते हैं इथीरियम किलर। यहाँ पे अगर बात करें प्रीवियस बुल सीजन में सोलाना ने काफी अच्छी टक्कर दी थी इथीरियम को, काफी अच्छा वॉल्यूम आया था, काफी अच्छा यहाँ पे प्राइस जंप हुआ था सोलाना का। साथ ही साथ अगर हम लोग बात करें Cardano ADA, another crypto in layer one, जो काफी अच्छा यहाँ पे बुलिश ट्रेंड बना रहा है आज के टाइम में, ऑल्दो प्राइस उसको आज के टाइम में सपोर्ट नहीं कर रहा, बट यस कार्डानो भी एक ऐसा crypto है जो काफी अच्छे रिटर्न हम लोगों को दे सकता है when we speak about the next bull run. यहीं पे अगर हम इथीरियम के बारे में और बात करें, इथीरियम के ऊपर बनते हैं लेयर टूज। लेयर टूज एक ऐसी कैटेगरी है जिसमें आज के टाइम में बहुत सारा कॉम्पिटिशन है एंड प्रॉब्ली कोई भी ऐसा crypto नहीं है जो आप इग्नोर कर सकते हो if you are looking into the layer two. जहां पे हम बात करते हैं पॉलीगॉन मैटिक की, जहां पे हम बात करते हैं आर्बिट्रम की, जहां पे हम बात करते हैं ओपी की, ये तीनों के तीनों क्रिप्टोज ऐसे क्रिप्टोज हैं जो मैसिव रिटर्न जरूर दे सकते हैं। बट याद रहे यहाँ पे आपको टोकनॉमिक्स जरूर देखना होगा इन क्रिप्टोज का, क्या आपका प्राइस टारगेट होना चाहिए वो आपको पता होना चाहिए before you invest any amount in any of these cryptos. And ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। हम यही कोशिश करेंगे एज अ न्यू इन्वेस्टर कि आप रिस्ट्रिक्ट करो अपने क्रिप्टोज को, ज्यादा यहाँ पे डाइवर्सिफाई ना करो। मैक्सिमम आप चार से पांच क्रिप्टोज में आप इन्वेस्ट करो, उससे ज्यादा क्रिप्टोज की तरफ ना देखो, because for the first time users यहाँ पे आपको ये बता दें कि बियर सीजन crypto मार्केट में ज्यादा लंबा चलता है than the bull season. Bull season आता है, बुल रन आता है, बट वो बुल रन कब खत्म होता है किसी को भी नहीं पता चलता। फ्लैश ऑफ सेकंड में यहाँ पे बुल सीजन खत्म हो जाता है। बियर सीजन की बात करें तो आज के टाइम में भी काफी लोग मार्केट में बोर हो रहे हैं, मार्केट में कंफ्यूज हो रहे हैं कि मार्केट किस साइड जाएगी। आज के टाइम में भी हम बहुत सेफली बोल सकते हैं कि we are sitting in a bear season, जहां पे market previous all time high से काफी ज्यादा नीचे चल रही है। Most of the cryptos, most of the altcoins are down, but they are surely not out. But यहाँ पे एज अ न्यू इन्वेस्टर आप लोगों को ये रिस्क जो है वो कम करना है, आप लोगों को यहाँ पे स्टडी करनी है so that you are prepared for the next bull run. Next bull run जब आएगा, आई एम श्योर आप लोगों को कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी भी क्रिएटर को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। You will be self sufficient to decide कि कौन सा crypto आपने परचेज करना, कौन से क्रिप्टोज को आपने एलिमिनेट करना है, and that is what I actually want for all of you. ये बुल सीजन हम सब लोग एक साथ देखेंगे, जिन लोगों ने भी इन्वेस्टमेंट करी है किसी भी क्रिप्टोज में, ये बुल सीजन हम लोग देखेंगे, साथ में सीखेंगे क्या चीजें हो रही है मार्केट में, कहां तक मार्केट जा रही है, किस प्राइस में हम लोग यहाँ पे सेल ऑफ करेंगे, वो सारी चीजें सीखेंगे। बुल सीजन आएगा नहीं आएगा इसके बारे में भी पता चलेगा, बिकॉज अगर हिस्ट्री अपने आप को रिपीट नहीं करती है तब हमारा प्लान बी क्या होगा, and that will be the major point जहां पे हम लोग बात करेंगे आगे के टाइम में। बट यहाँ पे काफी नए इन्वेस्टर्स के लिए हम यही बोलेंगे अगेन कि आप लोग यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट करो। क्रिप्टो मार्केट पे जब भी कोई इन्वेस्टर आता है, चाहे पुराना इन्वेस्टर आए, वो आज के टाइम में कंफ्यूज रहता है कि कौन सा crypto हम परचेज करें। इतने सारे क्रिप्टोज मार्केट में है, सबकी अलग-अलग यूटिलिटी है, सब अपने कैटेगरी में काफी अच्छा ग्रो करते हैं, काफी अच्छा पोटेंशियल रखते हैं फॉर दी ग्रोथ। बट यहाँ पे जब आप अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करते हो, आप यहाँ पे उनके बारे में स्टडी कर सकते हो। नए इन्वेस्टर हमेशा ये सोचते हैं कि क्रिप्टो मार्केट में रातों रात हम लखपति या करोड़पति बन जाएंगे, बट ऐसा कुछ भी नहीं होता क्रिप्टो मार्केट में। You can ask the investor जिन्होंने आज के टाइम में होल्ड करते हुए चल रहे हैं अपने क्रिप्टोज को। 2022 का फॉल जो कि एक मेजर फॉल था in the cryptocurrency market, वो जिसने देखा है आप उनसे जाके क्वेश्चन पूछे, क्या क्रिप्टो मार्केट में पैसे बनाना ईजी है? The answer will be no, definitely no. यहाँ पे देखने में इजी लगता है, जैसे बोलते हैं ना, the grass is always greener on the other side. जब तक आप क्रिप्टो मार्केट में एंटर नहीं होते आपको यहाँ पे रिस्क नहीं पता चलेंगे, आपको नहीं पता चलेगा क्या पोटेंशियल है उन क्रिप्टोज का जिसमें आपने इन्वेस्टमेंट कर रखी है। काफी लोग ये अज्यूम करके चलते हैं क्रिप्टोज परचेज कर लो, बुल रन में बेच देंगे। Theoretically you are correct, but practically जब आप करने आते हो एंड शॉर्ट टर्म में जहां पे वॉलेटिलिटी आती है, वो एक टाइम होता है जब काफी इन्वेस्टर दम तोड़ देते हैं, वो टाइम होता है जब काफी इन्वेस्टर लॉस बुक करा लेते हैं एंड मार्केट से बाहर चले जाते हैं। आज के टाइम में बात करें, मोस्ट ऑफ द क्रिप्टोज ने अपना प्रीवियस ऑल टाइम हाई बनाया था इन 2021। आज के टाइम में भी लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं and these are experienced investors जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं नेक्स्ट बुल रन कब आएगा। जहां पे हम बात करते हैं 4 साल के साइकिल की in the cryptocurrency market, वहीं पे हम लोग देखते हैं कहीं ना कहीं 2025 अभी तक हाफ सीजन भी कंप्लीट नहीं हुआ है ऑफ द बेयरिश ट्रेंड, जहां पे हम लोग बैठे हैं अराउंड 2 इयर्स के आसपास। 21 में हमने बुल सीजन देखा था, आज बैठे हैं हम 23 में। नेक्स्ट बुल टॉप हमें कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा अगर हिस्ट्री रिपीट करती है इन 2025।
अभी भी दो साल बचे हैं, बट क्या 2025 में ही मार्केट ऊपर जाएगी? Definitely not. We are assuming कि मार्केट अभी से यहां से ऊपर जाना स्टार्ट करेगी एंड बिटकॉइन अपना बॉटम ऑलरेडी बना चुका है at $15,500 level. That is what everybody is assuming, that is what everybody is speculating. अब कब तक मार्केट ऊपर जाएगी, कब आप इन्वेस्ट करना स्टार्ट करते हो इन दी cryptocurrency market, वो एक बहुत क्रूशियल रोल रहेगा आप लोगों के लिए। अगर आप एक नए इन्वेस्टर हो, यहाँ पे आपने लमसम में इन्वेस्ट नहीं करना है, एसआईपी में इन्वेस्ट करें एंड अपने क्रिप्टोज को अपने कोल्ड स्टोरेज वॉलेट में ट्रांसफर कर दें। वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज़ है जो आप लोग कर सकते हो अपने लिए। कोल्ड स्टोरेज वॉलेट के बारे में अगर आप लोगों ने जानना है तो हमने वीडियोस बना रखी हैं, काफ़ी वीडियोस हमने पब्लिश भी कर रखी है एंड वो वीडियो जाके देखना ज़रूर। थोड़े बहुत पैसे ज़रूर लगते हैं ये वॉलेट परचेज करने में, but at least your investment is safe, is with you forever. And ये चीज़ करके आप अपने आप को सिक्योर कर सकते हो। क्रिप्टो मार्केट में जो अगर लॉस होगा तो होगा, बट यहाँ पे कोई एक्सचेंज बंद हो उसकी वजह से आपको लॉस हुआ, ये आपको एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए, बिकॉज अगर वो एक्सपीरियंस आपको होता है तो आपकी सारी इन्वेस्टमेंट जो है वो जीरो में चली जाएगी। एंड इवेंचुअली हम यही बोलेंगे, if you are a first time investor in the cryptocurrency market, look no further than Bitcoin and Ethereum. अगर वहां पे आप थोड़ा और रिस्क लेना चाहते हो तो कुछ क्रिप्टोज हमने बताए, जहां पे हम लोग एक्सआरपी भी देखते हैं, जहां पे हम लोग कार्डानो देखते हैं, जहां पे हम लोग सोलाना देखते हैं, जहां पे हम पॉलीगॉन मैटिक देखते हैं, आर्बिट्रम देखते हैं, ओपी देखते हैं, काफी क्रिप्टोज मार्केट में। उनके बारे में आप स्टडी करें, जानें उनके बारे में। जब तक आप जानोगे नहीं तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि क्या टारगेट्स आप लोगों ने लेने हैं एंड क्या आपने उनको परचेज करना भी है या नहीं करना है। Only then you should invest in the cryptocurrency market. खाली ये सुन के कि यहाँ पे बहुत सारे पैसे बनते हैं, never enter the cryptocurrency market, because वो आपके इन्वेस्टमेंट को जीरो तक ले जाएगा definitely. With that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.